मेरे अत्यंत प्यारे साथियों, सबको मेरा प्रेम भरा नमस्कार स्वीकार हो। एक सेठ जी थे, उनके पास बहुत बड़ा बंगला था। उस बंगले के आगे एक भिखारी खड़ा होकर के भजन गा रहा था और भजन गा गा के वो रोटी मांग रहा था, बड़ी भूख लगी है, मुझे रोटी दे दो। तो वो गा रहा था कि मोहन मारे मधुबन में आया न करो, अरे जादू भरी बांसुरी सुनाया न करो। मोहन मारे मधुबन में आया न करो, जादू भरी बांसुरी सुनाया न करो। सूरत तुम्हारी देख के सलोनी सांवरी, सूरत तुम्हारी देख के सलोनी सांवरी, सुन कर तुम्हारी बंसी हो गई मैं बांवरी, सुन कर तुम्हारी बंसी हो गई मैं बांवरी। माखन चुराने वाले, अरे माखन चुराने वाले दिल को चुराया न करो, जादू भरी बांसुरी सुनाया न करो। मोहन हमारे मधुबन में आया न करो, जादू भरी बांसुरी सुनाया न करो। माथे मुकुट गले में कटनी कट कचनी सोहे, कानों में कुंडल झुमके मने मेरे मन को मोहे। माथे पे मुकुट गले माल कटनी कटने सोहे, कानों में कुंडल झुमके मेरे मन को मोहे। इस चंद्रमा से रूप से, इस चंद्रमा के रूप से लुभाया न करो, जादू भरी बांसुरी बजाया न करो। मोहन मेरे मधुबन में आया न करो, जादू भरी बांसुरी बजाया न करो, जादू भरी बांसुरी बजाया न करो। अपनी यशोदा माता की सौगंध है तुमको, यमुना के तीर मिला ना करो हमको। अपनी यशोदा मैया की सौगंध है तुमको, यमुना के तीर तुम मिला ना करो हमको। इसे बांसुरी की तान पर, इसे बांसुरी की तान पे बिल खाया न करो, जादू भरी बांसुरी बजाया न करो। मधुबन मोहन मेरे मधुबन में आया न करो, अरे जादू भरी बांसुरी सुनाया न करो। ऐसी तुम्हारी बांसुरी ने मोहिनी डारी, चंदा भी सखी सुन के हो गई बांवरी। दर्शन देने में सांवरे देर लगाया न करो, दर्शन देने में सांवरे देर लगाया न करो, अरे जादू भरी बांसुरी सुनाया न करो। मोहन मेरे मधुबन में आया न करो, जादू भरी बांसुरी सुनाया न करो, जादू भरी बांसुरी सुनाया न करो। अरे ए मैया दे न रोटी, बड़ी भूख लगी है।
सेठानी बोली, आ रही हूँ, आ रही हूँ, रुके रहो, आ रही हूँ। अब सेठ जी बड़े ध्यान से ऊपर से नीचे तक सेठानी को देखें देखे हाथ में रोटी लिए हुए है, वो बाहर गा रहा है और उसके बावजूद नहीं दे रही है। तो बोले, आखिर बात क्या है? हाथों में तुम रोटी लिए खड़ी हो, बाहर वो गा रहा है, मांग रहा है, जब हाथ में तुम्हारे रोटी तो उसको क्यों नहीं देती हो? सेठानी बोली कि हाँ हाँ रोटी दूँगी, पर क्या ये मैं नहीं जानती हूँ कि मैं जैसे उसकी रोटी दूँगी वो वैसे उस यहाँ से चला जाएगा और उसका भजन मुझे बहुत प्यारा लग रहा है, मेरा मन करता है ये गाता रहे और मैं सुनती रहूँ। अभी इसको मैं रोटी दूँगी तुरंत वहाँ चल देगा, फिर मुझे ये इतना प्यारा भजन सुनने को कहाँ से मिलेगा? मेरे लाडलो, यदि आप भगवान से प्रार्थना कर रहे हैं और भगवान आपकी नहीं सुन रहे हैं तो ये समझ लेना कि सेठानी की तरह उसको आपकी प्रार्थना बहुत प्यारी लग रही है, वो उसका आनंद ले रहा है। इसलिए इंतजार करो और प्रार्थना करते रहो। जीवन में कैसा भी दुख आए, कितनी भी तकलीफ आए, लेकिन भक्ति करना मत छोड़ो। कि क्या जब कष्ट आता है, कोई तकलीफ आती है, हमारे घर में कोई हादसा हो जाता है, तो क्या हम भोजन करना छोड़ देते हैं? क्या हमारे पास कोई बीमारी आती तो हम सांस लेना छोड़ देते हैं? नहीं ना, हम भोजन भी करते हैं, हम सांस भी लेते हैं। तो मेरे लाडलों, जिस तरह भोजन हमारे शरीर के लिए ज़रूरी है, सांस हमारे जिंदा रहने के लिए ज़रूरी है, उसी तरह भगवान का सुमिरन भी बहुत अधिक ज़रूरी है। मेरे लाडलों, अगर आप भोजन नहीं करोगे, भोजन छोड़ देते हो तो आप जिंदा नहीं रहोगे, और यदि भजन छोड़ दोगे तो कहीं के नहीं रहोगे। तो सही मायने में भजन और भोजन दोनों ही बहुत ज़रूरी हैं। तो चाहे आप अल्लाह की इबादत करते हैं, गुरु नानक की इबादत करते हैं, गुरु नानक को पूजते हैं, यीशु मसीह को मानते हैं, वाहे गुरु, किसी भी नाम से उसको बुला लो, अपने अपने इष्ट देव को याद करते रहो। बस इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देती हूँ। सबको टाटा बाय।